नमस्कार दोस्तों, जनता टॉकीज में आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ साजा करेंगे किशोर कुमार और रजनीकांत के टोटल गाने, जिसे हम में से कई लोगों ने बहुत कम बार सुने हैं। किशोर कुमार ने रजनिकांत के लिए केवल साथ गाने गाये थे, जिसे हम इस वीडियो में शेयर करने जा रहे हैं। लेकिन शुरू करने से पहले हम आपसे अनुरोध करेंगे कि अगर आपने अभी तक जनता टॉकीज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। किशोरदा और रजनीकांत ने एक साथ अपना सफर साल 1983 में फिल्म अंधा कानून से शुरू किया था। गाना है मेरी बहना दीवानी है जिसे रजनीकांत और हेमा मालिनी पर फिल्म आया गया था। दूसरा गाना फिल्म मेरी अदालत का था जो साल 1984 में रिलीज हुई थी। गाना है यू आर ब्यूटिफुल जिसे रजनीकांत और जीनत अमान पर फिल्म आया गया था। उसी वर्ष किशोर कुमार ने फिल्म गंगुआ में रजनीकांत के लिए एक और गाना गया था। किशोर कुमार और आशा भोंसले का एक बहुत ही मधुर और शानदार स्लो रोमैंटिक गाना है ये। गाना रजनीकांत और शबाना आजमी पर फिल्म आया गया था। सजना, सजना, सजना जैसी तेरी जवानी, छूके बदन को भी सल जाए पानी, देखा जो खुदरत ने तुझ को हो गई बीवानी उसी साल 1985 में किशोर कुमार ने फिल्म वफादार में रजनीकांत के लिए दो गाने गाए पहला गाना है आशा भोंसले के साथ एक तारा एक तारा दिल में बजा और इसे रजनीकांत और विजेता पंडित पर फिल्म आया गया था दूसरा गाना है आशा भोंसले के साथ एक चंदन की खुशबू जिसमें रजनीकांत और पदमिनी कोलहा पुरे थे किशोर कुमार और रजनीकांत कॉंबिनेशन का आखिरी गाना फिल्म भगवान दादा से है जो वर्ष 1987 में रिलीज हुई थी और इस गाने में पहली बार रजनीकांत के साथ हम हृतिक रोशन को बाल कलाकार के रूप में देखे थे तो दोस्तों आज के वीडियो को समाप्त करते हुए हम आशा करते हैं कि आपको हिंदी फिल्मों में रजनी अन्ना के लिए किशोर्दा के गाय हुए गाने पसंद आया होगा क्रिपया लाइक बटन दबाएं और इस वीडियो में साजह किये गए आज के गीतों के बारे में अपनी राय बताएं रेट्रो बॉलिवुड से जुड़ी हर चीज की अपडेट पाने के लिए जनता टॉकीज को सब्सक्राइब करें कल्ट क्लासिक फिल्म आराधना का सूपर हिट गाना रूप तेरा मस्ताना की मेकिंग पर एक और खूबसूरत एपिसोड के साथ जल्द ही आपसे मुलाकात होगी दोस्तों आपके कीमती समय के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद